हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से वी डबल आई सी चैनल में। मैं और अमित कुमार सोनी हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, गवर्नमेंट का शिक्षकों की प्रति, चाहे वो अतिथि शिक्षक हों चाहे वो चयनित शिक्षक हों, सबकी तरफ रवैया जो है ढील मोल वाला रहा है और अभी तक किसी की भी प्रोसेस स्टार्ट नहीं हो चुकी हो सकी है। ना तो ये अतिथि शिक्षकों को परमानेंट करने की दिशा में कोई कदम उठा पा रहे हैं और ना ही चयनित शिक्षकों को नियुक्ति देने में। दोस्तों, आज जो मैं बात करने वाला हूं वो अतिथि शिक्षकों से रिलेटेड है। पंद्रह सालों से ये अतिथि शिक्षक काफ़ी ईमानदारी के साथ में, पूरी ईमानदारी के साथ में और समर्पण के साथ में मध्य प्रदेश के बच्चों को शिक्षा दे रहे हैं और बड़ी ही तन्मयता और लगन के साथ अपना कार्य कर रहे हैं। इसलिए उनका कुछ हक ऐसा बनता है कि उनको परमानेंट किया जाए और साथ ही जो भी वेतन भत्ते हैं और जो भी ऐसी शर्तें हैं जिनसे कि उनमें रेगुलरिटी आ सके और उनका भविष्य सुरक्षित हो सके, ऐसा कुछ कार्य गवर्नमेंट के द्वारा किया जाना चाहिए। तो दोस्तों, इसके संबंध में काफ़ी आंदोलन भी किए गए, लेकिन कोई भी सकारात्मक प्रभाव अभी तक देखने को नहीं मिला। कई आश्वासन मिले ज्ञापनों के बाद में, लेकिन उन आश्वासनों की स्थिति केवल कुछ हद तक ही सीमित रह गई। दोस्तों, इसी के संबंध में मैं आगे बढ़ाता हुआ आज बात करूंगा कि जो शिक्षा सचिव है मध्य प्रदेश की, रश्मि अरुण शमी, उनको आज एक समन्वयक समिति के प्रतिनिधिमंडल, जिनमें कि आठ सदस्य थे, उनके द्वारा ज्ञापन दिया गया और उन्होंने इसके बारे में क्या कहा, इसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, ये बात करें उससे पहले हम थोड़ी सी पुरानी एक चर्चा कर लें, जिसमें कि high court ने अतिथि शिक्षकों के संबंध में गवर्नमेंट से कुछ सवालों के जवाब मांगे हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि अतिथि शिक्षकों को परमानेंट क्यों ना कर दिया जाए। तो दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग ये देख सकते हैं, दोस्तों जैसा कि आप लोग को ये दिखाई दे रहा है कि शिक्षकों के पद रिक्त तो हैं, तो क्यों नहीं कर रहे अतिथि शिक्षकों का नियमितीकरण। तो मध्य प्रदेश high court ने पूछा है कि शिक्षा विभाग में शिक्षकों के बड़े पैमाने पर पद रिक्त होने के बाद भी अतिथि शिक्षकों का नियमितीकरण क्यों नहीं किया जा रहा है। और high court ने स्कूल शिक्षा विभाग के सचिव और आयुक्त लोक शिक्षण से छह सप्ताह में इसका जवाब मांगा है। दोस्तों, ये तो high court का क्वेश्चन है। उसके बाद में अभी सतना में जब मुख्यमंत्री जी आए थे तो वहां पर भी ज्ञापन दिया गया और उस ज्ञापन के अंतर्गत जो मांग उन्होंने रखी है उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लें हम।
देखिए दोस्तों, जैसा कि आप सब देख सकते हैं कि सतना में मुख्यमंत्री जी को जो ज्ञापन दिया, उसमें पहली जो मांग थी वो थी कि अतिथि शिक्षकों को अनुभव के आधार पर नीति बनाकर उसी संस्था में स्थायी किया जाए। दूसरा था कि दिल्ली, हरियाणा, छत्तीसगढ़, चंडीगढ़ आदि राज्यों की तर्ज पर बासठ वर्ष तक की सेवा ली जाए। तीसरा पॉइंट उनका था कि 12 माह का सेवा काल किया जाए, चार मानदेय की जगह वेतन मान नए सत्र में दोगुना किया जाए। निश्चित रूप से दोस्तों बिल्कुल सही है, वेतन बहुत कम है और मंथ में यदि उनको पूरा बारह माह का सेवा काल नहीं दिया जाता है तो निश्चित रूप से उनको आर्थिक रूप से समस्या उठानी पड़ सकती है और मुख्यमंत्री जी ने इसका आश्वासन दिया। अब दोस्तों हम आ जाते हैं बिल्कुल करंट टॉपिक पर, और वो करंट टॉपिक है कि आठ सदस्यीय प्रतिनिधि मंडल ने शिक्षा सचिव जो कि रश्मि अरुण शमी है उनको ज्ञापन सौंपा और उसमें क्या-क्या है देखते हैं। देखिए दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को दिखाई दे रहा है कि अतिथि शिक्षक समन्वय समिति के प्रदेश अध्यक्ष सुनील सिंह परिहार के नेतृत्व में आठ सदस्यीय प्रतिनिधि मंडल की प्रमुख शिक्षा सचिव रश्मि अरुण शमी को ज्ञापन सौंपा गया। ज्ञापन सौंपते हुए समस्याओं को गिनाकर बिंदुवार चर्चा की है और चर्चा के दौरान प्रमुख शिक्षा सचिव ने समिति सदस्यों को आश्वासन देते हुए कहा है कि उनकी जायज समस्याओं को शीघ्र ही निराकरण किया जाएगा। दोस्तों, अब वैसे तो पॉइंट कई सारे रखे हुए हैं, लेकिन उन्होंने कहा है कि उनमें जो भी जायज होंगे और अतिथि शिक्षकों पर जो लागू किए जा सकते हैं उन सभी समस्याओं का निराकरण करने का प्रयास किया जाएगा। अब जो समस्याएँ हैं उसकी मैं एक बार और फिर से बात कर लेता हूं। तो समिति सदस्यों ने सौंपे गए ज्ञापन के आधार पर जिन समस्याओं पर चर्चा की उन समस्याओं में मुख्य रूप से अनुभव के आधार पर स्थायी नीति बनाकर भविष्य सुरक्षित करना, पोर्टल को अपडेट करना। दोस्तों, पोर्टल अपडेशन की बात इसलिए है कि कई जगह पर पूर्व में जितने पद खाली थे तो वहां पर उन पदों की संख्या को भी कम दिखाया जा रहा है, इसलिए इस पोर्टल को अपडेट करने की बात की जा रही है। लॉकडाउन अवधि का मानदेय दिलवाएं। दोस्तों, कई सारे स्कूल, कई सारे शालाएं ऐसी हैं जहां पर कि लॉकडाउन के समय का मानदेय नहीं दिया गया और ये मान लिया गया कि उसमें क्लासेस नहीं लगी तो अतिथि शिक्षकों को मानदेय नहीं दिया जाएगा, लेकिन क्लास नहीं लगने से, मानदेय नहीं मिलने से उनको काफ़ी कुछ आर्थिक संकट का सामना करना पड़ रहा है और जिससे कि कई सारे कार्यों जैसे कि बूट पालिश है, सब्जी बेचना, मजदूरी करना इत्यादि कार्यों में उनको लगना पड़ा, ऐसा करना पड़ा। तो ये वही बात है। समय पर मानदेय का भुगतान करवाने, छः छः महीने में, सात सात महीने में जो मानदेय दिया जाता है उसको समय से दिया जाए। प्राथमिक माध्यमिक विद्यालयों के अतिथि शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू करने, अतिथि शिक्षक भर्ती की विसंगतियों को दूर करके रोस्टर प्रणाली से भर्ती करना इत्यादि है। तो दोस्तों, ये सब मांगे जो हैं रखी हैं। और दोस्तों, साथ ही प्रदेश कार्यालय का उद्घाटन भी किया गया। तो इसकी भी थोड़ी सी मैं बता देता हूं कि अतिथि शिक्षक समन्वय समिति प्रदेश कार्यालय का उद्घाटन भी आज किया गया। उद्घाटन के अवसर पर प्रदेश अध्यक्ष सुनील परिहार, प्रदेश सचिव रविकांत गुप्ता, प्रदेश उपाध्यक्ष फहीम इत्यादि ये सभी उपस्थित थे। और इसमें जो विशेष बात रही है कि संगठन के सदस्यों को कार्यालय में निशुल्क रुकने की सुविधा मिलेगी। दोस्तों, तो ये एक न्यूज़ थी जिसमें कि जायज मांगों का निराकरण करने का वचन या जो भी उनका कहना है वो उन्होंने इसमें कहा है, जो हमारी शिक्षा सचिव है कि निश्चित रूप से जो भी आपकी जायज मांगे हैं उनका निराकरण करने का प्रयास किया जाएगा। दोस्तों, ये एक छोटी सी न्यूज़ थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। अब आगे अतिथि शिक्षकों का क्या होता है, high court को छह सप्ताह का समय देने के बाद में किस प्रकार का जवाब दिया जाता है, यदि आगे कोई न्यूज़ आती है तो शेयर की जाएगी। मिलते हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अधिक से अधिक इसको शेयर करने का प्रयास करें। जय हिंद, धन्यवाद।